Hello friends, welcome to RS Learning. Today we discuss about the first chapter of the physics of class 6. ये आपका फर्स्ट चैप्टर है, इसके बाद आपका सेकंड आएगा और धीरे धीरे करके मैं सारे चैप्टर अपलोड करूंगा। पूरी की पूरी जो फिजिक्स है मैं पूरी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ाऊंगा, ठीक है। इसके वीडियोज आते रहेंगे। तो क्या है कि अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिएगा, साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशंस हैं, जो भी नेक्स्ट वीडियोज मैं अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो इसलिए आप सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं matter की। तो देखिएगा, समझिएगा क्या होता है matter. लुक अराउंड यू, आप अपने चारों तरफ देखिए तो you will find a large number of the things. आप बहुत सारी चीज़ों को आप देखेंगे तो क्या जब आप देखेंगे सारी जो चीज़ है आप क्या कर सकते हो, उनको देख सकते हैं, टच कर सकते हैं। तो जो आप देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, वो किस चीज़ से बनी है? matter से। किससे बनी है? matter से। आप देख सकते हैं कि टेबल रखी हुई है, बेड है, या फिर आपकी बुक्स हैं, फ़ोन है, या आप बाच है, मतलब बहुत सारी जो आपके सामने चीज़ें रखी हुई हैं जिनको आप टच कर सकते हो, वो सारी की सारी चीज़ें किससे बनी हुई हैं? matter से बनी हुई होती हैं। क्लियर है? कुछ एग्जाम्पल जैसे समझते हैं, फूड आप खाना खाते हैं वो भी क्या है, वो भी आपका matter से बना है। वाटर जो आप ड्रिंक करते हैं वो भी matter से। सन हो गया, मून है, स्टार्स हैं, ये सारे क्या है, matter से बनी हुई होते हैं। आप देख सकते हैं जैसे कि आप और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। मान लो कि अगर आप बात करते हैं एयर की, एयर की बात करते हैं, आपके चारों तरफ क्या है, एयर है, आप ब्रीदिंग करते हैं, है ना, तो एयर है। एयर क्या है कि एयर भी किससे बनी है, matter से बनी हुई होती है। क्लियर है? आप उसे देख नहीं सकते लेकिन वो भी क्या है, matter से बनी है। अब इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो then how to define matter, matter को आप किस तरह से डिफाइन करेंगे, तो अकॉर्डिंग टू साइंस, साइंस के अकॉर्डिंग आप matter को डिफाइन कर सकते हैं। Matter is defined as anything which occupy space and has mass. तो matter क्या है, matter को आप डिफाइन कर सकते हैं। matter कुछ भी हो सकता है जिसने कुछ स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा हो या जिसका कुछ मास हो। क्लियर है? अब बात करते हैं कि अगर कोई भी चीज़ है, कोई भी ऐसी चीज़ है जिसका, अ, मास या फिर जिसने ऑक्यूपाई, स्पेस ऑक्यूपाई नहीं कर रखा, या आप बोल सकते हैं कि वो matter नहीं है, बोल सकते हैं what is not matter, क्या चीज़ है जो matter नहीं है। तो matter नहीं है, हीट हो गया, लाइट हो गया, इनको हम फिजिक्स के अंदर रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं कि ये matter है। क्लियर है? हम इनको रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। And neither do they have mass not do they occupy space. Clear है? तो आप हीट और लाइट आ जाते हैं तो ये क्या है, ये आपके matter नहीं है। क्लियर है? अब चलिए बात करते हैं, देखिएगा कि इसमें फर्स्ट एक्टिविटी दे रखी है, आपको ये करनी है अपने आप से। ये आपका होमवर्क है, जो भी एक्टिविटी रहेंगी, कुछ और चीज़ें हैं मैं होमवर्क में आपको दूंगा, अपने आप से करिएगा। आपके जो डाउट है काफ़ी क्लियर होंगे। तो क्या है, एक्टिविटी की बात करेंगे, जो इसमें matter है उन पर आपको टिक करना है, जो matter नहीं है उनको आपको क्या करना है, क्रॉस करना है। तो आप ये करिएगा और कमेंट भी करिएगा कि matter कौन से हैं और matter कौन से नहीं है, तो हमको बहुत अच्छा लगेगा, आप करिएगा, ठीक है। मैं देखूँगा कि आपको कितना आता है, ठीक है, कितना आना स्टार्ट हो गया कि matter आप पहचान सकते हैं या फिर नहीं पहचान सकते। चलिए बात करते हैं, कुछ चीज़ें और समझते हैं। characteristics of matter, तो कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझते हैं। सबसे पहले matter ऑक्यूपाई स्पेस, तो जो matter है वो स्पेस को ऑक्यूपाई कर रखा है, उसने ऑक्यूपाई करता है, ठीक है, उस चीज़ को पहले समझते हैं। कोई भी है, कोई भी आपकी थिंग्स है या सारे आपके मटेरियल्स है, सारे मटेरियल्स की बात कर रहा हूँ मैं, एक भी मटेरियल छोड़ा नहीं है, सारे मटेरियल्स या आपकी जो थिंग्स है, सारी थिंग्स है उसने स्पेस को ऑक्यूपाई कर रखा है। लाइक अगर एयर की बात करेंगे, हम उसको क्या देख नहीं सकते, लेकिन फिर भी उसने स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा है। अब बात करते हैं कि वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, तो वॉल्यूम को आप कैसे डिफाइन करेंगे, amount of space occupied by matter, जो अमाउंट ऑफ स्पेस है matter ने ऑक्यूपाइड कर रखा है उसको बोलेंगे वॉल्यूम। क्या बोलेंगे, वॉल्यूम। क्लियर है। अब एक चीज और समझते हैं, एक एक्टिविटी और समझते हैं जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा कि matter जो भी होते हैं, matter स्पेस को ऑक्यूपाई करते हैं। क्लियर है। तो देखिएगा सेकंड जो एक्टिविटी है उसको समझिएगा, आपको क्या करना है, ये जो एक्टिविटी है आप अपने घर पे भी कर सकते हैं, तो ट्राई करिएगा और जिसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। देखिएगा कि matter क्या है, matter स्पेस को ऑक्यूपाई कर रखा है, matter ने ऑक्यूपाई करता है, इसको आपको क्या करना है, प्रूव करना है, शो करना है। तो सबसे पहले आपको क्या लेना है, एक गिलास टम्बलर लेना है, वाटर ले लेना है, है ना, आप इसके बाद स्टोन ले लेना है एंड एक पीस ऑफ द थ्रेड लीजिए और ग्लास बाउल लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको देखिएगा, आपको क्या करना है, जो आपका गिलास टम्बलर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिविटी में, जो गिलास आपका टम्बलर है उसको क्या कर देना, कंप्लीटली फिल्ड कर देना, कंप्लीटली फिल्ड कर दीजिएगा। और इसके बाद इसको एक बाउल में यहाँ पर प्लेस कर दिया आपने, प्लेस करेंगे। इसके बाद जो आपने स्टोन लिया था उसको क्या करिएगा, टाई करिएगा। जो स्टोन है थ्रेड से टाई करने के बाद उसको यहाँ पर इसमें जेंटली इसमें डाल दीजिएगा। जैसे ही आप इसको डालेंगे क्या होगा कि जो गिलास था आपने पूरा का पूरा उसे फिल्ड कर रखा था, तो पानी कुछ ना कुछ जो वाटर है आपका वो क्या होगा, डिस्प्लेस्ड होगा, डिस्प्लेस्ड हो जाएगा। जैसे ही आप स्टोन को उसको हटाएँगे तो क्या होगा, अब उसको देखेंगे आप जो लेवल है वाटर का थोड़ा कम दिखेगा आपको, लेवल क्या है वाटर का कम दिखेगा। अब इसके बाद जो वाटर है किसमें आ गया, बाउल में आ गया था, तो अब इसके बाद आप इसको अगेन इसके अंदर डालेंगे तो पूरा का पूरा जो आपका गिलास था, गिलास टम्बलर है, वो फिल्ड हो जाएगा। इससे आपने जो कंक्लूजन है क्या निकाला कि जैसे आपने स्टोन डाला तो स्टोन की वजह से जो वाटर था वो क्या हो गया, डिस्प्लेस्ड हो गया, गिलास से क्या हो गया, डिस्प्लेस्ड हो गया। इसका मतलब जो स्टोन है उसके पास कुछ ना कुछ मास था, इसके, इसका मतलब है कुछ ना कुछ उसके पास जो स्पेस उसने कुछ ना कुछ ऑक्यूपाई किया है, उसने क्या किया है, कुछ ना कुछ स्पेस ऑक्यूपाई किया है, इसकी वजह से वाटर क्या हो गया, डिस्प्लेस्ड हो गया। अब जो वाटर डिस्प्लेस्ड हुआ फिर आपने अगेन इसमें डाल दिया, तो क्या है, आप ऐसे बोल सकते हैं कि वाटर है आपका और साथ में स्टोन है, दोनों ही क्या है, दोनों ही matter हैं जिसने कि स्पेस को ऑक्यूपाई कर रखा है। क्लियर है, दोनों ही स्पेस ऑक्यूपाई कर सकते हैं। ये आप समझ सकते हैं। इस एक्टिविटी से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी कि matter क्या है कि जिन्होंने स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा है, कुछ ना कुछ स्पेस को ऑक्यूपाई करते हैं। क्लियर है, तो एक चीज़ आपकी क्लियर होगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, मास। अब बात करते हैं मास की। तो matter क्या है, matter हैज मास। अभी आपने देखा कि जो matter है उसने कुछ ना कुछ स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा था और करते हैं। अब बात करते हैं कुछ ना कुछ इनके पास मास होता है। तो मास को कैसे डिफाइन करेंगे, मास को समझते हैं कि अमाउंट ऑफ, या बोल सकते हैं quantity of matter, quantity of matter contained in an object, इसको बोलेंगे क्या, is known as the mass. Clear है, अमाउंट या quantity of matter contained in an object is known as mass, इसको क्या बोलेंगे, मास बोलेंगे। अब इसको भी एक एक्टिविटी के थ्रू समझते हैं। क्लियर है, देखिएगा एक्टिविटी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके लिए, क्योंकि एक्टिविटी के साथ आप चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और देखिएगा इन एक्टिविटी को आप घर पे भी कर सकते हैं। अगर सिंपली आपके पास सारे इंस्ट-, जो जिस चीज़ की मटेरियल है, जो रिक्वायरमेंट पड़ रही है, वो सारी चीज़ें हैं, तो आप इसको कर सकते हैं। तो देखिएगा आप क्या करना है, आपको प्रूव करना है, शो करना है, to show that matter has mass. Matter के पास क्या है, मास है। तो आपको पहले क्या लेना है, स्प्रिंग बैलेंस लेना है। फिर इसके बाद जो मटेरियल रिक्वायरमेंट है, स्प्रिंग बैलेंस होना चाहिए आपके पास, कॉटन थ्रेड होना चाहिए, एक स्मॉल, अ, एम्प्टी कैन होना चाहिए, और वाटर या पेबल्स हो या फिर सैंड हो आपके पास हो, तो उससे आपका काम चल जाएगा। फिर इसके बाद क्या करना है, आपको जो स्प्रिंग बैलेंस है, स्प्रिंग बैलेंस को हुक से क्या कर देना, इसको सस्पेंड कर देना। इसके बाद उसकी जो रीडिंग है, इनिशियल में आपको रीडिंग है उसकी चेक कर लेना है। इनिशियल में रीडिंग है वो आपको क्या कर लेना है, यहाँ पर आप चेक कर, कर सकते हैं कि कितनी रीडिंग थी। इसके बाद क्या है कि जो कैन है, एम्प्टी कैन को इससे आपने एम्प्टी कैन को सस्पेंड कर दिया, इससे एम्प्टी कैन को सस्पेंड किया आपने। फिर इसके बाद आप जो रीडिंग है उसको रीडिंग नोट कर लीजिएगा। फिर जो फर्स्ट केस है, यहाँ पर तो आपने एम्प्टी कैन आपने इसमें क्या की, सस्पेंड की। इसके बाद आपको क्या कर देना है, कैन में पानी डाल देना। आपने वाटर को क्या कर दिया, फिल्ड कर दिया। तो वाटर को फिल्ड, पहले तो आपने क्या किया, इसकी रीडिंग ले ली जब आपने कैन को सस-, अ, सस्पेंड किया। इसके बाद वाटर इसमें फिल्ड किया, तब भी आपको क्या करना है, रीडिंग ले लेनी है। इसके बाद आप क्या करिएगा, सैंड, वाटर के बाद वाटर को हटाने के बाद सैंड इसमें फिल्ड करिएगा, फिर रीडिंग लीजिएगा। तो क्या है, जो रीडिंग आपने ली इनिशियली, जो एम्प्टी कैन की रीडिंग ली आपने, फिर वाटर की रीडिंग ली, इसके बाद सैंड की रीडिंग ली। तो क्या करेंगे, जब भी आप उन दोनों की रीडिंग को जो डिफरेंस आएगा, मीन्स एम्प्टी कैन या फिर वाटर के साथ वाली कैन की जो रीडिंग आएगी, उनको आप क्या करेंगे, उनका जो डिफरेंस निकालेंगे, तो डिफरेंस निकालेंगे फाइनल रीडिंग और जो इनिशियल रीडिंग है, ये कंक्लूजन है, फाइनल रीडिंग और जो इनिशियल रीडिंग है उसका डिफरेंस निकालेंगे तो क्या निकल के आ जाएगा, वो आपका वेट आ जाएगा, weight of the things put in the can, जो आपने कैन के अंदर रखा है उसका वेट निकल के आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो matter है, matter के पास क्या है, matter हैज मास। इससे एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं आप, ये कंक्लूड हुआ है, we conclude that matter has mass. तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि matter occupy space and has mass. अब बात करते हैं और चीज़ें समझते हैं, देखिएगा ध्यान से। अब क्या है कि composition of matter, तो जो matter है किससे बना हुआ होता है, क्या कंपोजिशन है इसकी, समझिएगा ध्यान से। तो matter क्या है, एक छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ होता है। इसको समझिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिएगा matter क्या है, छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ होता है, जिसको बोलते हैं एटम्स। क्या है एटम? एटम आपका क्या रहता है, do not have an independent existence. हमेशा इस बात को ध्यान रखिएगा, an atom usually do not, do not have an independent existence. अब साथ में बात करते हैं जैसे कि एटम है, ये छोटे छोटे एटम है जो कि क्या है, इसके अंदर, आ, जो matter है, matter के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे एटम्स हैं। अब वही एटम आपस में जब कंबाइन करते हैं, आपस में क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे, तो कंबाइन होने के बाद क्या बनाते हैं, मॉलिक्यूल। क्या बनाते हैं, मॉलिक्यूल। तो मॉलिक्यूल्स आपको याद रखना है, मॉलिक्यूल्स क्या होता है, atom combine to form molecule. अब बात करते हैं मॉलिक्यूल। तो मॉलिक्यूल क्या है, अगर matter की बात करेंगे तो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, छोटा सा छोटा, मतलब छोटा पार्टिकल है, किसका है, matter का छोटा पार्टिकल है, matter का छोटा पार्टिकल और कैन एग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली, ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है। तो आप इसको समझिएगा, अगर आपको जो केमिकल या फिर फिजिकल प्रॉपर्टी पता करनी है तो किसकी पता करेंगे, मॉलिक्यूल की। तो मॉलिक्यूल आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मॉलिक्यूल को आप याद रखिएगा, मॉलिक्यूल जब भी आपको प्रॉपर्टी पता करनी है फिजिकल या केमिकल, वो किससे पता करेंगे, मॉलिक्यूल से। तो मेनली हम किसके बारे में पढ़ेंगे, मॉलिक्यूल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो समझिएगा ध्यान से। अब एक चीज़ और, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, know about the scientist. Scientist का नाम आपने नहीं सुना होगा, आचार्य कणाद। कौन है? आचार्य कणाद। ये इंडियन साइंटिस्ट हैं, इंडियन एक फिलोसफर थे, काफ़ी काफ़ी टाइम पहले की बात है। तो इससे इन्होंने सबसे पहले, सबसे पहले इन्होंने सबसे पहले अणु के बारे में बताया था। अणु क्या होता है, अणु जिसको हम बोलते हैं, अणु बोल सकते हो, अणु बोल सकते हो। ये क्या है, ये एटम का ही जो एटम है, इन्होंने सबसे काफ़ी टाइम पहले ही एटम के बारे में बता दिया गया था, काफ़ी दिन पहले ही बता दिया था। तो ये इनका आचार्य कणाद का नाम आप याद रखिएगा, इसका एटम का कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया था। जो भी केमिकल चेंजेस होते हैं या केमिकल रिएक्शंस होती हैं, एटम क्या करता है, एटम इसी में पार्ट लेता है। एटम की वजह से ही जो केमिकल चेंजेस हैं, केमिकल, अ, जो इक्वेशंस हैं, वो क्या है, इसी के वजह से होती हैं। तो इतना आप डीपली मत जाइएगा, बस इतना ही याद रखिएगा कि एटम के बारे में सबसे पहले कणाद ने कॉन्सेप्ट दिया था, ऋषि कणाद, आचार्य कणाद जी ने।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें। अब इसके बाद देखिएगा क्या है कि स्टेट ऑफ matter की बात करेंगे तो अगर टेम्परेचर पे हम डिपेंडेंसी, अगर टेम्परेचर पर डिपेंड करते हैं, डिपेंडिंग ऑन इट्स टेम्परेचर, जो कोई अगर हमारा सब्सटेंस है, अगर हम टेम्परेचर को लेके चलेंगे तो क्या होता है कि जो स्टेट ऑफ matter है, जो matter है आपका, जो सब्सटेंस है, तीन फॉर्म में पाया जाता है, थ्री फॉर्म में पाया जाता है। क्या? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। किस किस में? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस में। ठीक है, तो सॉलिड, लिक्विड, गैस में होगा। अब देखिएगा यहाँ पर एक्टिविटी दे रखी फोर्थ, इसमें आपको क्लासीफाई करना है, सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में बताना है जो ऑब्जेक्ट यहाँ पर दे रखे हैं। तो थोड़ा सा सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में और ब्रीफली थोड़ा सा और समझाता हूँ आपको, और क्लियर हो जाएगा। इसके बाद आप इस एक्टिविटी को करिएगा। तो देखिएगा क्या है कि सॉलिड लिक्विड गैस क्या है, थ्री स्टेट है किसकी, matter की, थ्री स्टेट है matter की। अब जैसा मैंने बताया था कि सारे सब्सटेंस होते हैं किससे बने हैं, मॉलिक्यूल से मिलकर बने हुए होते हैं। तो जो स्टेट है आपकी, स्टेट किस वजह से अराइज हो रही है, क्योंकि जो मॉलिक्यूल्स का है वो अरेंजमेंट क्या रहता है, डिफरेंट रहता है। मॉलिक्यूल का अरेंजमेंट डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंस में डिफरेंट रहता है। अब साथ में बात करते हैं कि मॉलिक्यूल जो होते हैं, मॉलिक्यूल जैसे मान लो ये मॉलिक्यूल्स हैं हमारे, ये मॉलिक्यूल्स हैं, इनके बीच में क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वर्क करता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, क्या वर्क करता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वर्क करता है। इसकी वजह से ये क्या एक दूसरे की तरफ हेल्ड, हेल्ड रहते हैं। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या करता है, वर्क करता है। इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या बोलते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। क्या बोलते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अब इस फोर्स की वजह से अगर मान लो कि दो, आ, कोई, कोई भी थिंग्स है, इनके बीच में अगर फोर्स लग रहा है तो क्या होगा, या तो ये पास में आएँगी, अट्रैक्शन लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो पास में ही तो आएँगी। कितना पास में आएँगी ये किस पे डिपेंड करेगा, ये स्ट्रेंथ ऑफ फोर्स, कि कितना स्ट्रेंथ ऑफ फोर्स लग रहा है, वो स्पेस है, स्पेस, स्पेस किस वजह से आएगा, किसकी वजह से आएगा, due to strength of the force. Clear है। अब जो, आ, स्पेस है वो वेरी करता है इसी की वजह से, स्ट्रेंथ ऑफ फोर्स की वजह से, इंटरमोलिकुलर फोर्स की वजह से, कि, आ, जो स्ट्रेंथ है इंटरमोलिकुलर फोर्स की कितनी है, तो इसी के बेस पे हमारा क्या आता है, इंटरमोलिकुलर स्पेस। ठीक है, अगर आपका क्या है कि एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, समझिएगा कि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, जानता है, तो जो स्पेस है क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पास में आ जाएँगे, तो स्पेस इनके बीच क्या हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा। तो दो आपको पॉइंट याद रखने हैं। क्या याद रखने हैं कि जो स्टेट ऑफ matter है किस पे डिपेंड करती है, एक तो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और दूसरा इंटरमोलिकुलर स्पेस। किस पर डिपेंड करेगी, intermolecular force of attraction and second one intermolecular space. अब इसको एक फिगर यहाँ पर दे रखा है, इससे और आप क्लियर समझ सकते हैं। जैसे ये दे रखा है फिगर 1.3 में मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या लग रहा है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। इसकी वजह से जो इनके बीच का जो स्पेस है उसको क्या बोलते हैं, इंटरमोलिकुलर स्पेस। ठीक है, तो इंटरमोलिकुलर स्पेस आपको क्लियर हुआ, जो मॉलिक्यूल्स के बीच में स्पेस है उसको क्या बोलेंगे, इंटरमोलिकुलर स्पेस। तो ये सारी चीजें। अब देखिएगा कि बात करते हैं arrangement of molecule in solid liquid gas.
अरेंजमेंट की बात करेंगे तो देखिएगा, अगर बात करते हैं सबसे पहले सॉलिड की, तो सॉलिड में क्या है कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, सॉलिड में मॉलिक्यूल्स होते हैं क्लोजली पैक्ड होते हैं। क्या रहते हैं? क्लोजली पैक्ड रहते हैं। साथ में कि इंटरमोलिकुलर फोर्स जो है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, वो काफ़ी स्ट्रांग रहता है, स्ट्रांग रहता है। अब इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ, अ, अट्रैक्शन ज़्यादा है, स्ट्रांग है, तो क्या होगा, स्पेस आपका बहुत कम रहता है, मीन्स ना के बराबर, आप प्रैक्टिकली बोल सकते हैं एब्सेंट रहता है, रहता ही नहीं है। तो और साथ में जैसा मैंने बताया क्लोजली पैक्ड रहते हैं। क्लियर है। अब इनके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो मूव तो कर नहीं सकते, लेकिन क्या करते हैं, जैसे अगर आपने कुछ फोर्स लगा दिया, मान लो एनर्जी दे दी, तो क्या करते हैं, सिर्फ ओनली वाइब्रेट कर सकते हैं, वाइब्रेट ही करते हैं, दे ओनली वाइब्रेट। क्लियर है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर स्ट्रक्चर बना हुआ है सॉलिड का, इस तरह से आप समझ सकते हैं। बात करते हैं आप लिक्विड की, तो देखिएगा लिक्विड में, तो लिक्विड क्या है, अब इसके बाद देखिएगा लिक्विड। लिक्विड में क्या होता है कि intermolecular force of attraction as compare to solid, इसमें क्या रहता है, थोड़ा सा कम रहता है। ठीक है, वहां पर उसमें क्या था, बहुत ज्यादा था इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, लेकिन इसमें क्या रहता है, लिक्विड की बात करेंगे एज कंपेयर टू सॉलिड कम रहता है, और इंटरमोलिकुलर फोर्स की वजह से जो हमारा स्पेस है, स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा रहता है एज कंपेयर टू सॉलिड। तो इस चीज़ को आप क्लियर करिएगा, intermolecular force of attraction as compare to solid इसमें मैक्सिमम रहता है, सॉरी माफ कीजिए, जा-, अ, कम रहता है और स्पेस ज़्यादा रहता है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब इस वजह से और सारी चीज़ें कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं लेस क्लोजली पैक्ड रहते हैं। अब अगर इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या रहेगा, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अगर आपका कम रहता है तो जो स्पेस है वो क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं जो मॉलिक्यूल्स हैं लूजली पैक्ड है, बोल सकते हैं लेस क्लोजली पैक्ड, इस तरह से आप बोल सकते हो लेस क्लोजली पैक्ड। क्लियर है। तो अब इस वजह से जो मॉलिक्यूल्स हैं लेस क्लोजली पैक्ड रहते हैं, इस वजह से जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन मूव कर सकते हैं। क्लियर है। इसलिए हम बोलते हैं कि जो लिक्विड्स हैं, लिक्विड्स के पास प्रॉपर्टी होती है, liquid has the property of being able to flow, इस वजह से क्या कर सकते हैं, फ्लो कर सकते हैं। क्लियर है। अब बात करते हैं गैस की, तो गैस को देखिएगा, गैस में क्या होता है, intermolecular force of attraction weak रहता है, बहुत कम रहता है, और जो स्पेस है, स्पेस इस वजह से जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो क्या है, बहुत वीक है, मीन्स कम है, इस वजह से स्पेस क्या रहता है, बहुत ज़्यादा रहता है। एक पार्टिकल यहाँ है तो दूसरा आपका जो मॉलिक्यूल है यहाँ पर है, काफ़ी दूर दूर रहते हैं। तो इंटरमोलिकुलर, अ, जो स्पेस है काफ़ी ज़्यादा रहता है as compare to liquid and solid. तो इस वजह से जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं, मॉलिक्यूल क्या करते हैं, मॉलिक्यूल फ्री टू मूव कर सकते हैं, कहीं भी मूव कर सकते हैं। क्लियर है। जैसे आपने देखा है कि अगर रूम में कहीं भी, मान लो रूम में एक गैस है, लीकेज हो रही है, तो आप काफ़ी दूर से स्मेल कर सकते हैं। वो किसकी वजह से, पूरा का पूरा जो, अ, गैस होते हैं, गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं, जो मॉलिक्यूल है, पूरा का पूरा रूम को क्या कर लेते हैं, होल स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये आपका क्या था, ये arrangement of the molecule in the solid liquid gas. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद तो देखिएगा अब क्या है कि ये आपका फर्स्ट पार्ट था, this is the whole analysis of first part, ये matter का फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद सेकंड पार्ट भी अपलोड करूंगा मैं बहुत जल्दी से, तो आप इसको देखिएगा। और अगर आपको कोई भी डाउट हो, कैसी भी प्रॉब्लम हो, तो आप कमेंट करिएगा। कोई भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आती है, कैसी भी प्रॉब्लम हो, आप कमेंट करिएगा, उसका मैं जब भी फ्री हूँगा एक दो दिन में रिप्लाई कर दूंगा। और कोई भी आपको और इसके रिगार्डिंग, सब्जेक्ट के रिगार्डिंग और भी कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। आप विदाउट हेजिटेशन आप कमेंट करिएगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। तो सेकंड पार्ट भी इसका बहुत जल्दी आएगा, और अगर आप चाहते कि जल्दी से जल्दी आए तो आप कमेंट करिएगा इसके लिए भी, तो मैं बहुत जल्दी कोशिश करूँगा सारे के सारे पार्ट जल्दी जल्दी अपलोड कर दूँ। Now thank you for watching.